नमस्कार दोस्तों, मैं फरमान खान आप सभी का स्वागत करता हूं। तो हमारे dictation नंबर 12 में कुल 411 शब्द हैं और यह कानून और सं-, और संविधान से संबंधित है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी dictation. उपर्युक्त व्यवस्था के अतिरिक्त लॉर्डों की संख्या का भी नियमन करने का प्रस्ताव रखा गया। पूर्ण विराम। इस प्रस्ताव में सदस्य संख्या 350 करने पर अत्यधिक जोर दिया गया। पूर्ण विराम। इन सभी प्रस्तावों में उल्लेखनीय तथ्य यह है कि लॉर्ड सभा के अधिकारों में वृद्धि करने का प्रश्न नहीं उठाया गया। पूर्ण विराम। 1611 ईस्वी के पार्लियामेंट एक्ट के अनुसार ही अधिकारों को बनाए रखने पर सभी प्रस्तावों में सहमति दिखलाई पड़ती है। पूर्ण विराम। इस मंत्रिमंडलीय प्रस्ताव के पश्चात ही सरकार की व्यवस्था में पर्याप्त परिवर्तन हो गए। पूर्ण विराम। अतः इसको साकार रूप ना मिल सका। पूर्ण विराम। इन विभिन्न प्रस्तावों के साथ ही 1641 ईस्वी के सर्वदलीय सम्मेलन का प्रस्ताव उल्लेखनीय है। पूर्ण विराम। वर्तमान समय में संसद के दोनों सदनों की एक संयुक्त समिति को लॉर्ड सभा के सुधार विषयक अपने सुझाव प्रस्तुत करने का कार्य सौंपा गया। पूर्णविराम। समिति ने सोलह सौ बासठ ईस्वी में अपनी रिपोर्ट पेश की। पूर्णविराम। इस रिपोर्ट के अनुसार लॉर्ड सभा में महत्वपूर्ण सुधार किए गए हैं और भविष्य में भी और भी क्रांतिकारी सुधारों की आशा की जा रही है। पूर्णविराम। इस सम्मेलन में कतिपय मौलिक तथ्यों का निरूपण किया गया। पूर्णविराम। उन तथ्यों को निम्न प्रकार से श्रेणीबद्ध कर सकते हैं। पूर्णविराम। इस सर्वदलीय सम्मेलन में लॉर्डों के पैतृक अधिकार की समाप्ति पर जोर दिया गया, कॉमा क्योंकि इससे प्रजातंत्रात्मक अधिकारों का हनन होता है। पूर्णविराम। लॉर्डों की व्यक्तिगत योग्यता के आधार पर ही लॉर्ड सभा का सदस्य ना बनाकर उन्हें सामाजिक प्रतिष्ठा तथा लोक सेवा के फलस्वरूप ही लॉर्डशिप प्रदान करने की व्यवस्था की जाए। पूर्ण विराम। इस प्रकार संसदीय लॉर्ड बनाकर सुधार व्यवस्था पर जोर दिया गया। पूर्ण विराम। इस सम्मेलन का प्रस्ताव लॉर्डशिप को आजन्म बनाए रखने के पक्ष में था। पूर्ण विराम। किंतु इसके साथ सदस्यों की अयोग्यता पर उनको बहिष्कृत करने की भी बात थी। पूर्ण विराम। इस सम्मेलन में लॉर्डों को वेतन देने की व्यवस्था पर जोर दिया। पूर्ण विराम। क्योंकि अवैतनिक लॉर्ड लोग प्रशासन पर अधिक ध्यान नहीं देते। पूर्ण विराम। फलतः उन्हें वेतन प्रदान किया जाए तथा उनसे उत्तरदायित्वपूर्ण कार्यों का भी संपादन भी कराया जाए। पूर्ण विराम। इस सम्मेलन में नारियों को लॉर्डशिप प्रदान करने का प्रस्ताव किया गया, क्योंकि आज के युग में नारियों को भी किसी भी क्षेत्र से बहिष्कृत रखना केवल नारियों का ही अपमान नहीं, कॉमा अपितु प्रजातंत्र के मूल सिद्धांतों का हनन है। पूर्ण विराम। सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में निर्मित एक अधिनियम के अनुसार अब महिलाएं भी लॉर्ड बन सकती हैं। पूर्ण विराम। यह बताया जा चुका है कि लॉर्डों को किसी भी प्रकार के निर्वाचन में मताधिकार प्राप्त नहीं है। पूर्ण विराम। अस्तु, इस सम्मेलन में संसदीय लॉर्डों के अतिरिक्त अन्य लॉर्डों के मताधिकार का प्रतिपादन किया। पूर्ण विराम। केवल मताधिकार ही नहीं कॉमा अपितु निर्वाचन में सदस्यता के हेतु खड़े होने के अधिकार का भी समर्थन किया गया। पूर्ण विराम। स्टॉप। दोस्तों, अगर आपको यह dictation पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।